अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आज हम आपसे शेयर करने वाले हैं machli fry और machli ka salan की recipe. जैसा कि हमने आपको कल के वीडियो में बताए थे कि अभी जो है हम आपके साथ सारी seafood series शेयर करेंगे, तो बस आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं fry machli और machli ka salan। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं recipe की तरफ। सबसे पहले जो है आपको मछली को अच्छे से साफ़ कर लेना है। जो मछली वाले होते हैं उन लोग ये अच्छे से साफ़ करके देते हैं। आपको जो है इसे अच्छे से वॉश कर लेना है, स्ट्रेन कर लेना है। अब जो है हम किसका सालन बनाएंगे और किसको जो है हम फ्राई करेंगे, तो जो मछली की मुंडी वगैरह होती है और जो उसकी दुम होती है, तो बस उसी का जो है हम सालन बनाएंगे। और जो उसका पूरा मिडिल वाला पार्ट है तो वो सारी मछली को जो है हम फ्राई करेंगे। हमारे घर में जो है सालन में ज़्यादा, अ, मछली के पीसेस नहीं खाते हैं, फ्राई वाले ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो बस हम जो है वही करेंगे। बस यहाँ पे जो है हमने डाले हैं 2 tablespoon ginger garlic paste, 1 tablespoon salt, 2 tablespoon red chilli powder और 1 टेबलस्पून हल्दी पाउडर। सारे जो है इसमें बेसिक मसाले गए हैं। इसको जो है आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और हम उसे रखेंगे मैरिनेट होने के लिए। आप उसे जितनी देर मैरिनेट होने के लिए रखेंगे आपकी जो मछली है उसमें उतना ज़्यादा टेस्ट आएगा। चलिए अब हम बढ़ते हैं सालन की recipe की तरफ। तो सालन के लिए जो है हमने 3 बड़े टमाटर लिए हैं। यहाँ पे हमने कुछ खोपरा लिए हैं। ये जो खोपरा है वो गीला खोपरा है, इसको आपको रफली चॉप कर लेना है। जो टमाटर है उसको भी आपको रफली चॉप कर लेना है। यहाँ पे जो है हमने हैंडफुल ऑफ कोतमीर लिए है और थोड़ा सा कड़ी पत्ता लिए है। ये सारी चीज़ों को जो है आपको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। खोपरे के जो है थोड़े से भी टुकड़े नहीं आने चाहिए। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं जो हमारे सालन का मसाला है वो बहुत ही अच्छे से रेडी है। तो चलिए अब हम इसे रखते हैं साइड में और अब हम बढ़ते हैं मेन recipe की तरफ। यहाँ पे हमने एक पैन ले लिए है जिसमें हम डालेंगे oil 4 to 5 tablespoon. Again आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। ये जो सालन होता है इसमें ऑयल ज़्यादा ही अच्छा लगता है। बस अब हम इसमें डाल देंगे थोड़े से कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता जो है आपको ग्राइंड करते वक्त भी डालना है और जब आप सालन बना रहे हैं तो उसमें भी आपको डालना है। तो बस यहाँ पे हमने थोड़े से कड़ी पत्ते डाले हैं। उसके बाद जो है अब हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसे डाल के आपको बहुत ही अच्छे से स्टर कर लेना है जब तक कि जो है हमारे जिंजर गार्लिक पेस्ट का अच्छे से फ्लेवर नहीं आ जाता। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं हमारा जो ऑयल है वो थोड़ा सा ज़्यादा गर्म हो गया था, तो आप मेक श्योर करें कि इतना भी ज़्यादा गर्म ऑयल ना करें। जब थोड़ा सा मीडियम, अ, हीट हो जाए आपका ऑयल तो उसके बाद आप कड़ी पत्ता और जिंजर गार्लिक पेस्ट डालिएगा। अब जो हमने सारी चीज़ों को ग्राइंड करके रखे थे, खोपरा, टमाटर, कोथमीर और कड़ी पत्ता, तो बस आपको इसमें वही डालना है। ये सारी चीज़ों को आप बहुत ही अच्छे से स्टर कर लीजिए। फिर अब हम डालेंगे इसमें कुछ मसाले।
मसाले में हमने यूज़ करे हैं रेड चिली पाउडर। अगेन आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं कि आप कितना प्रेफर करते हैं। हमने जो है इसमें भी टू टेबल स्पून डाले हैं और जब हम machli को मैरिनेट कर रहे थे तो उसमें भी जो है हमने टू टेबल स्पून डाले हैं। यहाँ पे जो है हमने वन टेबल स्पून ज़ीरा डाले हैं और वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाले हैं। हाफ टेबल स्पून हम सॉल्ट डालेंगे। अगर हमको कम लगता है तो हम जो है बाद में और डाल देंगे। तो बस ये सारी चीज़ों को जो है आपको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब जो है आप फ्लेम को मीडियम टू लो कर दे और इसके ऊपर कोई भी प्लेट वगैरह को ढक दे और इसे जो है अच्छे से बनाए, क्योंकि जो सालन होता है ये बहुत ज़्यादा उड़ता है, तो आपको जो है इसे भूनते वक्त इसे ढक देना है, नहीं तो ये पूरा सालन ऊपर उड़ के आता है और सारी चीज़ें बहुत ही मेसी हो जाती है। तो बस यहाँ पे जो है हमारे सालन बहुत ही अच्छे से भून चुका था। तो उसके बाद जो है अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी की जो क्वांटिटी है वो है दो ग्लास के अंदाज में। इसकी जो कंसिस्टेंसी होती है वो थोड़ी सी पतली होती है, ज़्यादा भी पतला नहीं करना है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बस अब हम इसे अच्छे से बॉईल आने देंगे, इसे अच्छे से पकने देंगे। उससे पहले जो है हम इसमें डालेंगे थोड़े से कोकम। हाँ, machli ka salan में कोकम जाता है और इससे बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर आता है सालन में। सालन बहुत ज़्यादा यमी बनता है। आप एक बार हमारे तरीके का सालन बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको ये recipe कैसी लगी थी। तो बस यहाँ पे जो है हमने थोड़ा सा कोकम डाले हैं। अगर आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो कोकम की जो क्वांटिटी है वो आप बढ़ा दीजिएगा, लेकिन जितना हमने डाले हैं वो इनफ है और बहुत ज़्यादा मज़े का सालन बनता है। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बस अब जो हमने machli को मैरिनेट होने के लिए रखे थे, तो जैसा कि हमने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया है, जो उसकी मुंडी होती है और जो दुम होती है, हम उसका ही सालन बनाएंगे और बाकी के जो पीसेस होंगे हम उसको फ्राई करेंगे। तो बस हमने सालन में वही सारे पीसेस डाले हैं और अब हम इसे अच्छे से बॉईल आने देंगे जब तक कि जो हमारी फ़िश अच्छे से नहीं पक जाती। जब वो अच्छे से पक जाएगी तो वो पॉइंट पे जो है हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम जो है इसे कोतमीर से गार्निश करेंगे। और यहाँ पे जो है आप चेक कर सकते हैं हमारा machli ka salan बहुत ही अच्छे से रेडी है। ऑयल जो है आप थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। तो चलिए अब हम इसे रखते हैं साइड में और अब हम बढ़ते हैं fish fry की तरफ। यहाँ पे हमने पैन ले लिए है और जब हमारा ऑयल थोड़ा सा हीट हो जाए तो बस अब हम इसमें जो है सारी फिशेस डालना स्टार्ट करेंगे। और जब तक कि जो है एक साइड से हमारी फिशेस अच्छे से नहीं पक जाती हम जो है इसे टर्न नहीं करेंगे। तो बस ये पैन में जितने भी फिशेस आती है हम इसमें सारे डाल देंगे और फिर हम आपको चेक कराते हैं कि जो हमारी फ़िश है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। आप जो है बहुत ही ध्यान से डालिएगा, नहीं तो क्या होगा जो फ़िश है वो टूट जाएगी। आप चाहे तो आप फ़िश को ओवरनाइट भी मैरिनेट करके रख सकते हैं, उससे तो बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाता है। हमने जो है कुछ हाफ एन आवर और 45 मिनट्स के लिए मैरिनेट करके रखे थे, उसमें भी बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ रहा था। आप चाहे तो दूसरे मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन ये जो बेसिक मसाले हैं इससे बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है हमारी फ़िश। तो आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, हम जो है अभी सिर्फ इसे एक साइड से ही बना रहे हैं। जब तक जो है ये एक साइड से अच्छे से पूरी तरह नहीं पक जाएंगी, हम जो है इसे टर्न नहीं करेंगे, क्योंकि बार बार टर्न करने के चक्कर में क्या होता है, जो हमारी फ़िश है वो टूट जाती है और वो अच्छे से नहीं निकलती है। तो बस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, जब एक साइड से जो है हमारी फ़िश हो गई तो हमने जो है उसे टर्न कर दिए है। फिर हम आपको बताते हैं इसे सर्व करके। अच्छा, आप कैसी machli बनाते हैं, आप कौन-कौन से मसाले यूज़ करते हैं, आप machli की ग्रेवी कैसे बनाते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा, जब हमने machli को मैरिनेट किए थे तो बाद में जो है हमने उसमें आधा नींबू का रस भी डाले थे, आधा या एक नींबू का रस। तो आप भी जो है ज़रूर डालिएगा, उससे भी जो है बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आ जाता है हमारी फ़िश में। तो बस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं हमारी जो फ़िश है वो बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो चलिए अब हम आपको सालन को भी सर्व करके बताते हैं और जो हमारी फ़िश है उसे भी सर्व करके बताते हैं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं हमारा जो machli ka salan है वो बहुत ही अच्छे से रेडी है। बस अब हम इसे थोड़े से कोतमीर के साथ गार्निश करेंगे और फिर चलिए अब हम आपको जो fish fry है उसे भी सर्व करके बताते हैं। यहाँ पे जो है आप हमारी fish fry भी चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा यमी लग रही है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही है और ये सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो बस यही थी आज की एक छोटी सी रेसिपी, छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी रेसिपी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बार हमारे तरीके की machli fry और machli ka salan बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमने कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। दुआओं में याद रखिएगा। Hope you like the video. जज़ाकल्लाह।